नमस्कार बच्चों, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज मैं आपको पाठ पढ़ाने जा रही हूँ या समझाने जा रही हूँ Arth ki drishti se vakya के भेद। वाक्य क्या होते हैं इनको समझना पहले बहुत ज़रूरी है। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होता है, सबको मालूम है, और वर्णों के समूह से ही शब्द बनते हैं और शब्दों के सार्थक समूह से ही वाक्यों का निर्माण होता है और वाक्य के सभी पद मिलकर के पूरे अर्थ को प्रकट करते हैं। कहने का तात्पर्य क्या है? सार्थक पदों का ऐसा समूह जो पूर्ण अर्थ तथा भाव को स्पष्ट करे क्या कहलाता है? वाक्य कहलाता है। वाक्य के दो खंड होते हैं, एक तो होता है उद्देश्य जिसको हम इंग्लिश में सब्जेक्ट कहते हैं, दूसरा होता है विधेय जिसे हम इंग्लिश में प्रेडिकेट कहते हैं। अब उद्देश्य की परिभाषा कैसे समझेंगे हम? प्रत्येक वाक्य में किसी न किसी व्यक्ति अथवा वस्तु के विषय में कुछ न कुछ कहा जाता है जिसको हम उद्देश्य कहते हैं। विधेय क्या होता है? उस व्यक्ति अथवा वस्तु के विषय में जो कुछ कहा जाता है उसे हम विधेय कहते हैं। जैसे उदाहरण है, अशोक पढ़ रहा है। अब यहाँ पे दो भाग किए गए, एक उद्देश्य और दूसरा विधेय। उद्देश्य क्या है? सब्जेक्ट। यहाँ पर अशोक क्या है? उद्देश्य है। उसके द्वारा जो कुछ भी काम किया जा रहा है वो सब क्या हो जाएगा? विधेय यानी प्रेडिकेट हो जाएगा। वो क्या कर रहा है? पढ़ रहा है। पढ़ रहा है, यहाँ पर क्या हो गया? विधेय हो गया। मेरे ख्याल से स्पष्ट हो गया कि उद्देश्य और विधेय किसे कहते हैं। अब हम पढ़ते हैं वाक्य के भेद। वाक्य के दो आधारों पर भेद किए गए हैं। एक है बनावट या रचना के आधार पर वाक्य का भेद, दूसरा है अर्थ के दृष्टि से वाक्य के भेद। आज हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं Arth ki drishti se vakya के भेद। और Arth ki drishti se vakya के भेद कितने होते हैं? ये होते हैं आठ। सबसे पहले कौन सा होता है? विधानवाचक, दूसरा होता है इच्छार्थक वाक्य, तीसरा होता है आपका आज्ञार्थक वाक्य, संदेहार्थक वाक्य, निषेधार्थक वाक्य, प्रश्नार्थक वाक्य, संकेतार्थक वाक्य और विस्मय आदि बोधक वाक्य। कुल मिलाकर आठ इसके क्या होते हैं? भाग होते हैं। पहला अब हम लोग समझ लेते हैं, पहला क्या है? विधानार्थक या विधानवाचक वाक्य। इसकी परिभाषा क्या होगी बच्चों? जिन वाक्यों से क्रिया के करने या होने का सामान्य रूप से बोध होता है वो विधान विधानार्थक वाक्य कहलाते हैं। जैसे घोड़ा दौड़ता है, सूर्य प्रकाश देता है, राम हल चलाता है। आप सिंपल सेंटेंस समझ लीजिए, उसको हम विधानवाचक वाक्य कहते हैं। सेकंड आता है आपका निषेधार्थक वाक्य। अब निषेधार्थक निषेधवाचक वाक्य, निषेधा निषेधार्थक वाक्य क्या होते हैं? जिन वाक्यों में कार्य के न होने का बोध होता है वे निषेधार्थक वाक्य कहलाते हैं। जैसे मैं आज खाना नहीं खाऊंगा और सुषमा महक को नहीं जानती है, संजय विद्यालय नहीं जाएगा। यहाँ पर वाक्य को कार्य के न होने का जहाँ बोध हो रहा है उसको हम निषेधार्थक या निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। अब तीसरा देखिए, इच्छार्थक वाक्य। जिन वाक्यों में वक्ता की इच्छा, कामना, आशीर्वाद आदि का या आशा के भाव प्रकट होते हैं उसको हम इच्छार्थक वाक्य कहते हैं। जैसे भगवान तुम्हारा भला करे या ईश्वर तुम्हें दीर्घायु करे। यहाँ पे इच्छा है, वक्ता की इच्छा है, कामना है कि तुम्हारे साथ सब कुछ अच्छा हो या आशीर्वाद दिया जाता है, वहाँ पर हमारा इच्छार्थक वाक्य हो जाता है। फिर आता है प्रश्नार्थक या प्रश्नवाचक वाक्य। इसका इसकी परिभाषा क्या होगी? जो वाक्य प्रश्न पूछने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, अर्थात जिन वाक्यों में वक्ता कोई प्रश्न पूछता है वे वाक्य प्रश्नार्थक वाक्य कहलाते हैं। जैसे उदाहरण के लिए, क्या तुम कल मेरे घर आओगे, या आपकी मुट्ठी में क्या है। जहां पर प्रश्न चिन्ह लगा होता है वो क्या हो जाते हैं? प्रश्नार्थक वाक्य हो जाते हैं। अब आता है आज्ञार्थक या आज्ञावाचक वाक्य। जिन वाक्यों में आज्ञा, आदेश, प्रार्थना, अनुमति आदि के भाव प्रकट किए जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? आज्ञार्थक वाक्य कहते हैं। जैसे तुम अब कहीं नहीं जाओगे या फिर जाओ, जाकर सो जाओ। इस प्रकार जहाँ पे आज्ञा दी जाती है उनको हम आज्ञार्थक वाक्य कहते हैं। इसके बाद आता है संकेतार्थक या संकेतवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में किसी न किसी शर्त की पूर्ति की ओर संकेत किया जाता है, उस जिसमें एक क्रिया दूसरी क्रिया पर निर्भर करती हो, वे संकेतार्थक वाक्य कहलाते हैं। जैसे यदि वर्षा होगी तो खेती अच्छी होगी। अब यहाँ पर संकेत दिया गया कि यदि वर्षा होगी तो ही खेती अच्छी होगी, या यदि दवा लोगे तो जल्दी अच्छी हो जाओगे। तो यहाँ पर एक क्रिया दूसरी क्रिया पर निर्भर होती है। ऐसे वाक्यों को हम संकेतार्थक वाक्य कहते हैं।
अब अगला है संदेहवाचक वाक्य। बच्चों, जिन वाक्यों में संदेह या संभावना की झलक मिलती है वे संदेहवाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे वो खाना खा चुका होगा। अब यहाँ पर संदेह है, उसने खाना खाया या नहीं खाया। जहाँ पर संदेह या संभावना की झलक दिखाई पड़ती है उसको हम संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। अगला है विस्मय आदि बोधक वाक्य। इसकी परिभाषा क्या होगी? जिन वाक्यों में से शोक, घृणा आदि के भाव प्रकट होते हैं वे विस्मय आदि बोधक वाक्य कहलाते हैं। जैसे अरे ये क्या कर रहे हो, वाह कितना सुंदर दृश्य है। इस प्रकार के वाक्यों में विस्मय आदि प्रकट किया जाता है। जहाँ पे शोक होता है, घृणा होता है, ऐसे भाव प्रकट होते हैं, उन्हें हम विस्मय आदि बोधक वाक्य कहते हैं। मेरे हिसाब से बच्चों तुम लोगों को ये समझ में आ गया होगा, और अगर समझ में आया हो तो Subscribe करना, Like करना और शेयर करना तथा कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट अवश्य करना।